आज के डिजिटल जुग में हमारे सारे काम ऑनलाइन ही होते हैं। घर में कुछ समान मांगने से लेकर गाड़ी तक आप घर बेठे हो ओडर कर सकते हो। यह ओडर करने के लिए आपको डिजिटल ट्रांजेक्शन की नौलज होनी चाहिए। जहाँ पर आपको इसके फायदे हैं। बहाँ पर आपको आपके अकाउंट हैक होने का भी खत्रा है। हैकर्ज की नजर आपके बैंक अकाउंट पर होती है। अगर आप कुछ भी transaction करते हो तो आपको ATM या debit cards की जरुरत तो पड़ती है। उसी की information hack कर hackers आपके account को hack कर लेते हैं। hackers नए नए तरीका का इस्तेमाल करते हैं। जिससे आपके account की information मिल सके। hackers मुख्यत हिन दो तरीकों का इस्तेमाल करते हैं। SIM card, cloning और masking हमारे चैनल का हिस्सा बनने के लिए सब्सक्राइब वाले बटन और बेल आइकॉन पर क्लिक करना न भूले। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और अपने किसी भी एक दोस्त के साथ शेयर जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। मासकी में जब आप ATM या डेविट काग से जब बैंक से रूपिय निकलते हैं। तो आपको मोबाई में इमेल या मेसेज के जरिये आपको इन्फॉर्मेशन भी जाती है। तो इस इन्फॉर्मेशन को हैक कर हैकर आपके अकाउंट से रूपिय निकाल सकते हैं। और दूसरा तरीका है, सिम कार्ट ट्लोनिंग। जब आप किसी भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को करते हैं, तो एक ओटीपी आता है। बिना इस ओतब के आपका कोई भी ट्रांजैक्शन कंपलीट नहीं होता। तो हैकर आपके कोई भी भूफ को हैक कर लेते हैं। आपके सिम कार्ट को ब्लॉक कर नया सिम कार्ट एक्टिवेट कर लेते हैं। और आपका ओतब उसके मुबाइल पर आएगा। इस तरह वो आपके अकाउंट को हैक कर लेते हैं। दोस्तों हम आशा करते हैं कि आपको हमारी यह वीडियो से कुछ सिखने को अवश्य मिला होगा, हम आपके लिए ऐसी ही नॉलिजबल वीडियो लाते रहेगे, आपको यह वीडियो कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में रिपलाई जरूर करना, मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, धन्यवाद